अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। समाचारों के कार्यक्रम बस इतनी सी बात में आपका स्वागत है। मैं हूँ शेखर त्रिपाठी। सर्वप्रथम देश भर से कोरोना रिपोर्ट। तो देश में जहाँ कोरोना संक्रमण तीव्रता से बढ़ रहा है, वहीं शुभ समाचार ये भी है कि कोरोना के रोगियों के स्वस्थ होने का प्रतिशत भी बढ़कर अब उनतीस दशमलव तीन छह हो चुका है। अर्थात अस्पताल में भर्ती प्रत्येक तीन में से एक कोरोना रोगी अब स्वस्थ है। जहाँ पिछले 24 घंटे में बारह रोगी ठीक हुए हैं, वहीं अब तक 16,540 कोरोना रोगी संक्रमण मुक्त हो चुके हैं, जबकि 37,916 रोगियों की चिकित्सा की जा रही है। पिछले 24 घंटे में देश भर से 3,390 कोरोना के केस सामने आए हैं, वहीं अब पूरे देश में छप्पन कोरोना के रोगी हो चुके हैं। अब तक एक हज़ार आठ सौ छियासी रोगियों की मृत्यु भी हो चुकी है। और अब बात कोरोना के रोगियों की चिकित्सा की स्थिति की, तो स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार गुरुवार तक कोरोना के एक्टिव रोगियों में से 3.2 प्रतिशत ऑक्सीजन का सपोर्ट ले रहे हैं, जबकि 4.7 प्रतिशत रोगी आईसीयू में भर्ती हैं और 1.1 परसेंट रोगी वेंटिलेटर पर हैं। देश भर में 216 जिले ऐसे हैं जहाँ एक भी कोरोना का रोगी नहीं है। वहीं 42 जिलों में 28 दिनों से कोई केस नया नहीं आया है, तो 29 जिलों में 21 दिन से कोई नया केस नहीं आया है। 26 जिलों में 14 दिनों तक कोरोना का कोई रोगी नहीं मिला है, तो 46 ऐसे जिले हैं जहाँ 7 दिन से कोई केस नहीं है। उधर एम्स के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया ने अनुमान जताया है कि भारत में जून जुलाई में कोरोना के सर्वाधिक केस आ सकते हैं, जबकि स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि यदि हम स्वच्छता एवं सामाजिक दूरी का पालन करेंगे तो पीक पर जाने की संभावना ना के बराबर है। स्वास्थ्य मंत्रालय के सचिव लव अग्रवाल ने बड़ी पते की बात कही है कि अब कोरोना वायरस को हमें अपने जीवन शैली में लाना होगा और जिन नियमों को हम किसी दबाव के कारण अपना रहे हैं उन्हें स्वाभाविक रूप से अपनाना होगा, तभी इस महामारी पर विजय पाई जा सकती है, क्योंकि ये एक लंबी प्रक्रिया है और वैक्सीन एवं दवा बनने तक सावधानी ही बुद्धिमानी होगी। उधर कोरोना की चिकित्सा के लिए प्लाज्मा थेरेपी पर अध्ययन करने के लिए देश के 21 अस्पतालों में क्लिनिकल ट्रायल होगा। इसे नेशनल एथिक्स कमेटी से स्वीकृति भी मिल गई है। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत प्लाज्मा थेरेपी पर अध्ययन करने के लिए 21 अस्पतालों में क्लिनिकल ट्रायल होंगे। इनमें महाराष्ट्र से 5, गुजरात से 4, राजस्थान, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश से दो-दो अस्पताल हैं, जबकि पंजाब, कर्नाटक, तेलंगाना और चंडीगढ़ से एक-एक अस्पताल हैं। अब बात कोरोना संक्रमण के कारण देश भर में फैले श्रमिकों की घर वापसी की, तो रेलवे ने 2.5 लाख से अधिक फंसे हुए लोगों को 222 श्रमिक स्पेशल ट्रेन के माध्यम से उनके घर पहुँचा दिया है। इस बीच अपने घर जाने के लिए निकले 16 श्रमिकों की ट्रेन की पटरियों पर मृत्यु के समाचार ने सारे भारत को शोकाकुल कर दिया है। ये सभी श्रमिक अपने परिवार के साथ रेलवे की ट्रैक पर चलते हुए घर के लिए निकले थे, किंतु चलते चलते थक कर ये इन्हीं पटरियों पर सो गए। घटना करमाड के निकट हुई। खाली मालगाड़ी प्रवासी मजदूरों के ऊपर से गुजर गई। इस घटना में पटरियों पर बैठे तीन लोग बच गए हैं। बताया जा रहा है कि मालगाड़ी के चालक ने मालगाड़ी को रोकने का प्रयास किया, लेकिन सफल नहीं हो सका। काफी दूर से ही उसने ब्रेक लगाने का प्रयास किया, लेकिन दुर्घटना हो ही गई। इस घटना में मारे गए परिवार के परिजनों को महाराष्ट्र एवं मध्य प्रदेश सरकार ने पाँच-पाँच लाख की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है। घटना पर सभी केंद्रीय मंत्रियों, विपक्षी दल के नेताओं ने दुख जताया है। इस बीच एक प्रश्न सरकार से भी है और भारत देश के नागरिकों से भी कि आखिर ऐसा क्यों है कि गरीबों के लिए कोई आगे नहीं आता। अमीर प्रवासी भारतीयों के लिए विदेश से लाए जाने के लिए फाइव स्टार व्यवस्था की गई है, जबकि गरीब श्रमिक जो राष्ट्र के निर्माण की आत्मा है उसे पैदल चलकर मरने के लिए विवश किया जा रहा है। आखिर लॉकडाउन की घोषणा में जब श्रमिकों के पैदल जाने का समाचार मीडिया में दिखाया गया तो सरकार ने क्यों नहीं उसी समय कोई ठोस कदम उठाया। अखंड मंथन राज्य एवं केंद्र सभी प्रकार की सरकारों की इसके लिए आलोचना करता है और आपको जगाने का प्रयास कर रहा है कि जब तक आप आम आदमी की स्थिति और उसके प्राणों की कीमत नहीं बढ़ाएँगे, हम और आप इसी तरह कभी सड़क पर तो कभी रेल की पटरियों पर कुचले जाएँगे। किंतु सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि जब चुनाव आते हैं हम मात्र अपना लाभ देखते हैं। कभी हमें मुफ्त की बिजली दिख जाती है, कभी मुफ्त का अनाज और कभी मुफ्त का पानी आदि आदि। और अगर ये भी ना हुआ तो हम जाति को आधार बनाकर वोटिंग करते हैं तो कभी धर्म को आधार बनाकर। मुस्लिम है तो वो CONGRESS को ही वोट देगा क्योंकि उसे बीजेपी से संकट दिखता है। पिछड़ा है, दलित है तो वो तमाम समाजवादी दलों को वोट देगा क्योंकि उसे सवर्णों से संकट है। किंतु देश के मुद्दों पर वोटिंग कोई नहीं करता। हम प्रश्न उठाना क्यों भूल जाते हैं? क्या देश के संसदीय प्रणाली में ऐसी व्यवस्था नहीं होनी चाहिए कि हम अपने चुने हुए प्रतिनिधियों को समय-समय पर अपने निर्णय से अवगत कराएँ एवं उस पर कार्रवाई करने के लिए उन पर दबाव बनाएँ? जरा सोचिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गुरुवार देर रात हुए गैस लीक कांड में एक नया मोड़ आ गया है। अब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, पर्यावरण मंत्रालय एवं सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम की एलजी पॉलीमर इंडस्ट्री के विरुद्ध कंपनी को 50 करोड़ का आर्थिक दंड देने का आदेश दिया है। इसके साथ ही साथ पूरे विषय की जाँच के लिए न्यायिक कमेटी बना दी गई है। इस क्षेत्र में गैस के प्रभाव को कम करने के लिए गुजरात से केमिकल पैरा टर्शरी ब्यूटाइल केटकॉल को मंगाकर इसका छिड़काव किया गया है। इससे पूर्व आसपास के गाँव के लोग घर छोड़कर जाने लगे थे, किंतु अब स्थानीय प्रशासन के अनुसार भयभीत होने की कोई आवश्यकता नहीं है। वे अपने स्थानों पर रह सकते हैं, जबकि पाँच गाँव के लोगों को पहले ही सुरक्षित स्थानों पर पहुँचा दिया गया है।
कोरोना संक्रमण के कारण देश भर में ठप उद्योगों के पटरी पर लौटने के समाचार हैं। उत्तर प्रदेश के नोएडा में लगभग 650 कारखानों एवं औद्योगिक समूहों ने कार्य करना आरंभ कर दिया है। इधर उत्तर प्रदेश के औद्योगिक मंत्री श्री सतीश महाना ने प्रदेश में चल रहे उद्योगों को एक और राहत प्रदान की है। उन्होंने नए औद्योगिक निवेश करने और पूर्व में स्थापित औद्योगिक प्रतिष्ठानों एवं कारखानों के लिए श्रम नियमों में 1000 दिवस के लिए अस्थायी छूट प्रदान की है। इसके साथ ही साथ जो उद्योग 50 प्रतिशत कर्मचारियों के साथ काम कर रहे हैं, वहां भी सभी को वेतन देने की नीति पर विचार हो रहा है। इसके साथ ही साथ उद्यमियों की सुविधा के लिए साथी पोर्टल लॉन्च किया गया है। इससे जीएसटी रिफंड एवं तमाम प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध होंगी। इसी प्रकार योगी सरकार ने यूपी श्रम अधिनियमों में बड़ा परिवर्तन किया है, जो कि तीन वर्ष तक प्रभावी रहेंगे। इसमें 38 नियमों में बदलाव किया गया है, जो कि तीन वर्ष तक निष्प्रभावी रहेंगे। अब लाखों की संख्या में प्रवासी श्रमिकों के वापस लौटने के भी समाचार मिल रहे हैं। और अभी अभी प्राप्त समाचारों में दसवीं एवं बारहवीं के सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए समाचार है। अब दोनों कक्षाओं के छात्रों की बची हुई परीक्षाओं के आयोजन की घोषणा की गई है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अनुसार अब सीबीएसई दसवीं एवं बारहवीं की शेष परीक्षाएं 1 जुलाई से 15 जुलाई के मध्य आयोजित कराएगा। इसी के साथ कौन सी परीक्षा किस दिन होनी है, इसकी भी घोषणा एक दो दिन में हो जाएगी। जबकि जेईई मेन परीक्षा 18 जुलाई से आरंभ होकर 23 जुलाई तक चलेगी। वहीं नीट यूजी 2020 का आयोजन 26 जुलाई 2020 को किया जाएगा। सीबीएसई बारहवीं के छात्रों की business studies, geography, Hindi elective, Hindi core, home science, sociology, computer science old, computer science new, information practice old, information practice new, information technology और बायोटेक्नोलॉजी विषयों की परीक्षाएं शेष हैं, जिनका आयोजन 1 जुलाई से 15 जुलाई के मध्य होगा। इसी के साथ दिल्ली दंगों के कारण उत्तरी पूर्वी दिल्ली में दसवीं की परीक्षा कुछ सेंटरों पर नहीं हो पाई थी। ऐसे में सिर्फ उन छात्रों के लिए दसवीं की परीक्षा होगी जो उत्तर पूर्वी दिल्ली हिंसा के कारण परीक्षा नहीं दे पाए थे। उत्तर पूर्वी दिल्ली में दसवीं के छात्रों को अभी इन छह विषयों Hindi core A, Hindi core B, English common, English language and literature, science, social science की परीक्षा देनी होगी। शेष कुल तिरासी विषयों में से उनतीस मुख्य विषयों की ही परीक्षाएं ली जाएंगी, जबकि शेष चौवन विषयों की परीक्षा में ग्रेडिंग सिस्टम से मूल्यांकन किया जाएगा। और अब चलते चलते बात आगामी मौसम की, तो दिल्ली के मौसम विभाग के अनुसार आगामी चार दिनों में मौसम में उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। 10 से लेकर 13 मई तक दिल्ली एवं एनसीआर में बादल छाए रहेंगे, जबकि कुछ स्थानों पर तेज वर्षा हो सकती है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण ही पूरे देश का मौसम परिवर्तित हो रहा है। नई दिल्ली के प्रादेशिक मौसम पूर्वानुमान के प्रमुख डॉक्टर कुलदीप श्रीवास्तव ने बताया कि उत्तर भारत में एक नया पश्चिमी विक्षोभ पहुंच रहा है। इससे दिल्ली और आसपास के क्षेत्रों में 10 से 12 मई तक 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से हवा भी चल सकती है। राहत की बात तो ये है कि लॉकडाउन के कारण दिल्ली का प्रदूषण स्तर अब सुधर गया है और अब दिल्ली के पीएम 2.5 का औसत स्तर 48 माइक्रोग्राम क्यूबिक मीटर पाया गया है।
इसका सामान्य स्तर 60 एम जी सी एम होता है। इसका स्तर शुक्रवार को तिरपन एम जी सी एम रह सकता है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार दिल्ली में अगले दो दिनों तक पीएम 2.5 का स्तर कम रहने के आसार हैं। इससे लोगों को प्रदूषण से राहत मिलेगी। तो बस इतनी सी बात में आज बस इतना ही। कल मिलते हैं कुछ नए समाचारों के साथ। और इसी के साथ हम अपने सभी दर्शकों से ये अनुरोध करते हैं कि आपके जीवन का जो समय है ये बहुत मूल्यवान है और इसे यदि आप टीवी या फिर अनावश्यक वेब के कार्यक्रम देखने में व्यर्थ करते हैं तो ये समय के सही मूल्यांकन का विषय नहीं होगा। हम आपसे आग्रह करते हैं कि कृपया वही कार्यक्रम देखें जो आपके समय की बचत करते हैं और आपको अतिरिक्त समय देते हैं जिसमें आप कुछ अच्छे सकारात्मक कार्य कर सकें। कम समय में अधिक समाचारों के लिए देखना मत भूलिएगा प्रतिदिन बस इतनी सी बात। धन्यवाद हमारे प्रसारण को देखने के लिए। और हम आपसे अनुरोध करेंगे कि यदि आपने हमारा CHANNEL अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे सब्सक्राइब करें और यदि आपको अच्छा लगता है तो लाइक भी करें। धन्यवाद।